तो हलो दोस्तों कैसे हो आप सब आई होब क्या पच्छोंगे दोस्तों मैं हूँ प्रवीट पंगा और फिर से एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है और दोस्तों इस वीडियो में आज जो हम बात करने वाले हैं जो कि बहुत सारे लोग कमेंट कर रहेते हैं और म्यूजिक का जो डिपार्टमेंट है म्यूजिक का अलग से इंट्रेंस एक्जाम देगा यह उर्दू डिपार्टमेंट है तो उर्दू का अलग से इंट्रेंस एक्जाम होगा कहने मतलब इंट्रेंस एक्जाम का जो कई सारे स्टुडेंट रहते हैं जो एकोनोमिक्स और तो इसी को बारे में हम completed video समझने वाले हैं तो इस वीडियो को आप लास्ट तक बोच करिएगा कहने मतलब कि यह अगर आप इनको क्राश करना चाहते हैं तो आपको बीए का कोर्सी पढ़ना चाहिए जो इकोनोमिक्स के student पढ़ रहे हैं वहीं पढ़ना चाहिए तो कहने मतलब आप इस video को complete देखेंगे तो complete समझ में आएगा अगर आप दोस्त वीडियो को करते हैं अगर बढ़ा देए तो आप वीडियो को इसको क्लिकुल ने समझ में आएगा चाहिए आप science की student हो चाहिए तो दोस्तों जैसे कई सारे लोग रहते हैं जिनका डाउट क्लियर नहीं हो पाता तो आज है इस वीडियो में हम जामते हैं कि हम बात करने वाले हैं फिर यह सब कोर्स जो हमारे पास हैं इनकी सब की देखने वाले हैं और फिर बीएसी की भी बात करने वाले हैं तो यह सब कोर्स के बारे में जानेंगे कहने का मतलब की ब्ये जो कोरस है न क n कई सारी स्टुडेंट होते हैं अर उनको डाउट होता है कि मतलब बीए के अंतरगत कौन से सब्जेक्ट आते हैं सब्जेक्ट उपलखध मैं योगा करना चाहते हैं योगा कोर्ष लेना चाहते हैं योगा सब्जेक्ट तो यह समझते हैं कि दरोत वह यह जा रहे तinä looking मैं देख रहा था बॉटक्प पर टेलीगंब चैनल पर बहुत सारे मेशनेज आ रहे थे जो मैसेज कमेंट पर आ रहा था और यूटूब पर कि उसमें जो म्यूजिक के स्टूडेंट हैं वह म्यूजिक के स्टूडेंट कह रहे हैं कि म्यूजिक के लिए का इंट्रेंस एक्जाम अलाग से होगा मैं कहता हूं अर्ल दोस्तों इस वीडियो को आप देखने के बाद पूरा doubt clear हो जाएगा कि अगर chemistry का अलाग से नहीं होगा physics का अलाग से intrinsic jam नहीं होगा ठीक है और अगर आप music ले रहे हैं या economics ले रहे हैं या फिर geography ले रहे हैं तो इनका अलाग से intrinsic jam नहीं देना पड़ेगा योगा ले रहे हैं तो चलिए इस वीडियो को हम complete देखेंगे और आप complete देखेंगे तो complete जानकारी समझ पाएंगे और अगर नहीं देखेंगे तो जानकारी समझ नहीं पाएंगे तो सबसे पहले मैं बता दू यहाँ पे हम आ चुके हैं ठीक है यहाँ पे हम आ चुके हैं और जैसे कि मैं बता दू यहाँ पे यह अभी B.A. का ही चल रहा है तो B.A. के अंतरगत हम देखेंगे जैसे कि मैं पहले बता दू आप लोगों को B.A. के अंतरगत कौन-कौन से subject आते हैं तो बीए के अंतरगत इस subject को आप फटावट देख लिजे, यहाँ पे subject दिख रहा होगा आप लोगों को, ठीक है, subject यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है, और यहाँ पे subject के साथ seat दिख रहा है, कि बीए के लिए कितने seat उपलब्ध है, तो आप देख लिजे, वो subject बोल रहा हू बीए के लिए तो seat आल्रेडी मैंने बता दिया कि कितने उपलब्ध होंगे और नहीं जाने होंगे, तो आप लोग देख लेंगे, चलिए, यहाँ पे subject देखते हैं, बीए का subject कौन कौन से आते हैं, बीए के अंतरगत, तो वह subject जैसे कि यहाँ पे देख पा रहा होंगे, ठ 50 seat है, यहाँ पे देख लिए, criminology, 100 seat है, economics, 132 seat है, ठीक है, economics का 132 student admission ले सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे देखें, education, 75, ठीक है, हिंदी, लिवेस्टिक, जोग्राफी, तो यहाँ पे देख लिए, जोग्राफी के 106, यहाँ पे देख लिए, ठीक है, तो यह सब subject है, बीए के अ सब्जेक्ट आते हैं, यहाँ पे हिंदी लिट्रेचर, जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पे हिंदी लिट्रेचर, उसकी seat कितनी है, history की, main history की, कितने student आएंगे, ठीक है, mathematics के कितने student आएंगे, music, हाँ, music की जो comment हो रहे थे, वो बीए के अंतर गयती ही आता है, philosophy देख लिजे, political science, जो हमारा राजनीत विग्जान है, वह देख लिजे, political science, ठीक है, यहाँ पे देख लिजे, संस्कृत, संस्कृत भी बीए के अंतर गत आता है, जो संस्कृत लेना चाहते हैं, वो बीए के इंटरेंस देंगे, sociology, स्यमाशास्त, यहाँ पे aesthetics, ठीक है, संखेकी, यहाँ पे देख लिजे, यहाँ पे संखेकी के 12 हैं, और उर्दू, ठीक है, उर्दू और योगा science, यहाँ पे उर्दू और योगा science के कई सारे student थे, तो यहाँ पे उर्दू का भी 11 seat है, और आप बीए से ही उर्दू करेंगे, अगर करना चाहते हैं, तो जैसे क योगा science, ठीक है, योगा science के मतलब की science जैसे की योगा जो हमां करते हैं, तो योगा का भी बीए का, अगर आपने बीए का entrance दिया है, तो आपको योगा मिल जाएगा, ठीक है, आप doubt clear हो चुका है, चलिए, अब यहाँ पे देखते हैं कि admission कि इस process पे होता है, माल लिजे कि अगर आप जाओगे admission के लिए, तो यहाँ पे आपको इस प्रकार दिखाई देगा, जैसे कि आप लोग नहीं देखेंगे, तो आपको इसी प्रकार चार्ट दिखाया जाएगा, जैसे मैं बता रहा हूं, आप लोग इसको अच्छे से देखेंगे, और पूरा complete देखेंगे तब ही आप complete ही जान पाएंगे, ठीक है, तो यहाँ पर पहले मैं बता दूँ कि ये BA का total seat कितनी है, 800 मतलब की 806, ठीक है, यहाँ पर total seat 806 है, अमाल लिजए कि यहाँ पर जैसे आप पे division के लिए जाएंगे, तो यहाँ पर group लिखा रहेगा, ठीक है, group A, group B, group C, ठीक है, ब BSC का भी मैं बताऊंगा, तो BSC के वेले थोड़ा वेट करें, और BA वालों को देखने हैं, जिसमें से उनको भी मार्क दर्सन आप दे सकें, तो यहाँ पर जैसे कि ABC लिखा होगा है, आप लोग देख पा रहे होंगे, group में ABC डला है, अब ABC ग्रूप में डला है, यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ABC ग्रूप में डला है, अब यहाँ पर सब्जेक्ट है, ठीक है, अब यहाँ पर सब्जेक्ट है, तो माल लिजे कि BA के आप अगर हरी सिंग और युनिवर्सिटी में करना चाहते हैं, तो अब ऐसा रूल है, कि आपको दो सब्जेक्ट चूच करना प तो अब यहाँ पर क्या हो गया, कि वो जाते हैं मतलब कि कॉलेज में, और कॉलेज में गये हरी सिंग और युनिवर्सिटी में, तो उनको लेना है बीए, अब बीए में क्या करना है, उनको तीनो कोर्स करना है तो गलत, तीनो कोर्स उनको नहीं मिलेगा, बट दो ही कोर्स आप भी एक एंदर करेंगे, दो ही सब्जेक्ट करेंगे, तो माल लिजे का अगर आप एकोनोमिक्स लिए हैं, तो यहाँ पे एकोनोमिक्स पे टिक कर देंगे, ठीक है, आपको एकोनोमिक्स मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं रहेगा, मगर आप जोग्रफी भी लेना चाहते है अब इन दोनों में competition होगे ठीक है यहाँ पर देख पा रहे होंगे इन दोनों में competition होगे अब इन दोनों में आपको एक चूच करना है कि आपको क्या लेना है तो माल लिजे का अगर आप political science ले लिए तो जोग्रफी कट कर दिए और अगर आप जोग्रफी ले लिए तो political science आपको नहीं मिलेगा ठीक है तो आई होब कि आप समझ गये होंगे नहीं समझे होंगे एक बार मैं फिर से समझाने की प्रयाश करता हूं माल लिजे कहां यहां पर यह चार्ट बोक्स है इस प्रकार आपको कॉंसलिंग होगा यह एडविशन वक्त आजब ओनलाइन होगा यह फिर आप जाओगे तो आपको अपने ले लिया यह मतलब को वाला हिस्ट्री इंडियन हिस्ट्री तो इसमें ले लिया तो अगर आप इन दोनों में जोग्रफी और पॉलिटिकल साइंस और यह किरमनलोजी नहीं लेना है ठीक है तो फिर आप म्यूजिक लेना है तो आप एकोनॉमिक्स ले लिए और म्यूजिक ले लिए अब कई सारे स्टुडेंट रहते हैं जो क्या कहते हैं कि उनको थोड़ा म्यूजिक मे नहीं लेंगे ठीक है यह वाले वह नहीं लेंगे वह बी वाला कोर्स बी वाले सब्जेक्ट में से एक के चूज कर लेंगे तो यहां पर जैसे कि आप लोग को दिख पा रहा होगा म्यूजिक ठीक है यहां पर आपको म्यूजिक मिल रहा होगा तो आप यहां पर म्यूजिक को select करता सकते हैं इसमें से एक subject्ट आप select कर लिए और दूसरा subject माल लिए जै कि यहाँ पर जैसे आपको select करना है तो दूसरा subject आप इसमें से B में तो आपको यह सब कर लिए तो माले जैक चाहते हैる तो आपको music यहाँ पर select हो चुका है आप अगर चाहे तो economics भी ले सकते हैं ठीक है आप चाहे तो economics भी ले सकते हैं और माली जे कि economics नहीं ले लिए तो अगर आप B.A. करेंगे तो यहाँ पर एक subject तो आपका music select ही है ठीक है यहाँ पर अब आप इसमें नीचे वाले में C number पर ले सकते हैं माली जे कि आप C number पर Hindi literature ले लिए ठीक है यहाँ पर Hindi literature मिल रहा है तो आप Hindi literature मिले लिए तो आपका दो सब्जेक्ट कि हाँ पर clear हो चुका इस सिर्फ A B C जो ग्रूप है न उसमें सिर्फ एक ही चूज करना एक ही subject चुनना है आपको और मतलब कि माली जे कि BA में सिर्फ दो सब्जेक्ट चूज करना है तो आप C B कर सकते हो और A B कर सकते हो अगर B वाला नहीं लेना है तो कोई problem कोई दिक्कत नहीं है अगर आप A कर सकते हो बी कर सकते हो मगर C वाला आपको नहीं मिलेगा ठीक है क्योंकि और यहां पर अगर सब्जेक्ट आपका टकार मगर आप सोच रहे हो कि जैसे कि मतलब कोलेज में जाके और जियोग्रफी भी ले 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 और पॉलेटिकल साइंस भी ले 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 तो आप गलत हो यहां पर आपको नहीं मिलेगा आपको यहां पर एक ही सब्जेक्ट रेश च्यूज करना पड़ेगा एक ग्रूप पे और दूसरे ग्रूप पे अगर आप सी पह च्यूज करना चाहते हैं तो इनमें से कर लिजे योगा नहीं करना चाहिते आप तो यहां पे पोलिटिकल साइस के साथ आप हिस्ट्री करना चाहते हो तो ले कोई दिक्कत नहीं है तो आप समझ गए होंगे चलिए तो यहां पे कुछ ऐसा ही है आप यहां पर मैं ग्रूप का समझादें तो जो है बिदर के स्टुदिंट रहते हैं इसमें वी दो ग्रूप है और दो ग्रूप में आपको क्या चूज करना है ठीक है तो क्या मैं तो ऑर अपने सी है जा namag program ले लिए ठीक है और जिए सारी स्टुदिंट होते हैं जो economics ले लेते हैं यह पोलिटीकल साइस ले लेते हैं तो दोनों में से एक सब्जेक्ट करना माले दोनों में से मैं मतलब कि मॉडल इंडियन लेंग्वेजम ठीक है तो यह रहेगा और foundation course रहेगा FC जिसमें से कि FC आप जाओगे तो आप लेडी समझ पाओगे और आपकी जो practical रहेगा ठीक है और बीए बेर्ड में फिर आपको क्या करना है एक subject और चूच करना है जो कि education ठीक है तो education टोटल में जाके बीए बेर्ड में कितने subject हो गए आपके पांच ठीक है दो यह रहेंगे दो ग्रूप से यह रहेंगे और इसके बाद दो ग्रूप आपका यह रहा फिर M.I.L. जो है वह 3 हुआ और FC जो हो गया FC वह 4 हो गया और आपका educational ठीक है education जो है वह 5 तो टोटल मिला क जिष्ट करें तो बी एमें कितने subject ले सकते हैं student तो बी एमें माले जे की आपका 4 ही subject रहेंगे तो 4 सॉब्जेक्ट में आपका माले जे की जिसे geography जिवाग्राफी में आपका practical लगेगा तो उहां प्रक्त सब्जेक्ष्ट होंगे बाकी अगर आपने practical नहीं ये अहेंप प् say history ले लिया तो इसमें practical नहीं लगते ये practical वाला नहीं है तो इसमें आपको टोटल चार subject A हो गया और 2 हो गया। मिल हो गया और FC हो गया ठीग है तो टोटल मिला कि चार subject हो गया और आपने अगर जोगर की ले लिया तो आप है practical का अलाग से सब्जेक्ट चुड़ जाएगा तो I hope कि आप समझ गया होंगे चलिए हम BSC की बात करते हैं BSC का group देख लेते हैं BSC का seat देख लिजे यह BSC का seat है यहाँ पर देख लिजे यहाँ पर कितने क्या seat समझाया था आप लोगोंने BSC के student अगर आपको इसको बढ़ा दिया होंगे तो सुरू से फिर से देख लिजे वीडियो करना समझ मैं तो वीडियो को फिर से math group का है तो यह BSC math group तो यहाँ पर देख लिजे यहाँ पर आपको subject choose करना है उसी प्रकार इसमें 3 subject रहेंगे और BSC bio का है तो BSC bio का group भी आप लोग देख लिजे इसमें 3 subject choose करना है जो की A B C D already डला है subject ऐसे से डले हैं सीट ऐसे डले हैं आप लोग नहीं देखा होगा बीए वाला तो complete उसको फिर से मैं कह रहा हूं repeat करके देखिए जिसमें से समझ में आ जाए ठीक है बीए बेड की टोटल सीट की बात करें तो टोटल सीट बीए बेड में यहां पर 63 बता रहा है जो कि मैं यहां पर हरी सिंग और कहीं website खोला हूं तो यह हरी सिंग को गौर कही website है अगर आप लोग को अकीन नहों रहा हो तो यहां पर आप लोग देख पा रहे होंगे डायरेक्ट यहां पर कि हरी सिंग गौर डॉक्टर हरी सिंग गौर पिश्विद्यले चागर MP जो कि यह सीट बता रहा है इतना इतना सीट है तो बीए बेड का कितना है 63 सिट यहां पर उपलब्द हो रहे हैं ठीक है जो कि यहां पर सो कर रहे हैं ठीक है तो यहां पर तीन तीन सब्जेक्ट चूज करना है उसी प्रकार और MIL सेलेक्ट करना है जो कि आपको अलग से हो जाएगा तो चार सब्जेक्ट हो जाएं माली जे कि आपने यहां पर थ्री ग्रूप सेलेक्ट कर लिए ठीक है तीन तो आपका सब्जेक्ट हो गए तीन सब्जेक्ट हो गए और प्लस इसमें MIL रहेगा तो MIL जो हो गया तो हमारा क कितनے हो गए चार हो गए ठीक है वित्व सब्जेक्ट तो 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 कितने हो गए अनद सब्जेक्ट गदना पडएगा प्रैक्टिकल सभी याँड को सब समझ में आने लगेगा तो अलएडी सब समझ में आने लगे कुछ नोलज मिला हो अगर इस वीडियो पर knowledge मिला हो जैसे कि यहां पर सीट्वी देख सकते हैं कितने सीट हैं और कितने सीट है हर सब्जेक्ट का कितने सीट है जैसे B.A.L.L.V का आल्रेडी सीट देख लीजे, B.A.L.L.V ओनर्स पात साल के लिए, 44 सीट उपलब देख लिए, 10 समेस्टर के लिए, पेपर कोड ये होगा, B.G. की देख लीजे, B.A.Y.O. का ग्रूप का देख लीजे, तो यहाँ पे आल्रेडी आप लोग देख लीजे, यहाँ पे आल्रेडी हरी सिंग और उनिवर्सिटी सागर मिल जाएगा, तो इस वीडियो में अगर कुछ नॉलेज मिला हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, और चैनल पे नहीं हो, तो सब्सक्राइब करके विल आइकन का बटन प्रेस कर दिएगा, चलिए मिलते र पुराद नीचे कर दिए